नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। तो सुबह उठने के बाद जैसे ही हम पैर नीचे रखते हैं, अचानक से जो है पैर में, एड़ी में या फिर बोलें तो बहुत ही ज़्यादा दर्द होने लगता है। चलने में भी दिक्कत होती है और फिर समझ में नहीं आता है कि ये इतना दर्द हो क्यों रहा है। फिर हम जिससे भी बन सके उससे पूछते हैं या फिर हम डॉक्टर को भी दिखाते हैं और ऐसे हमको पता चलता है कि हमारी एड़ी में ये दर्द हो रहा है। तो कुछ लोग ये भी कहते हैं कि भाई आपकी एड़ी की जो हड्डी बढ़ गई है और वहीं जो बोन की ग्रोथ हो चुकी है। कुछ लोग कहते हैं कि अंदर से पैर में सूजन है और ऐसे में समझ में नहीं आता है कि इसमें क्या करना चाहिए। फिर कुछ लोग जो है इंजेक्शन लेने का सजेशन भी देते हैं। कुछ लोग ये भी बोलते हैं कि भाई इसका ऑपरेशन होगा, तो इंसान क्या कन्फ्यूज़ हो जाता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, जैसे हम एड़ी का दर्द कहते हैं वो होता क्यों है, इसका क्या कारण है और इसके लिए क्या-क्या उपाय हम कर सकते हैं और क्या घरेलू नुस्खे हम अपना सकते हैं जिससे दर्द पूरी तरीके से ठीक हो सके। इस वीडियो में मैं आपको इसी विषय पर विस्तार से बताने वाला हूं, तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो मित्रों, एड़ी में दर्द होता क्यों है, क्या है इसके कारण, इसको समझना सबसे पहले बहुत ही ज़रूरी है। और अगर आप परेशान हैं काफ़ी दिनों से और आप पूरी तरीके से इसे ठीक होना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इसमें कारण से लेकर इलाज तक हर चीज़ मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले हम समझेंगे कि एड़ी में दर्द होता किस वजह से है। तो मेनली दो चीज़ होती हैं जिसकी वजह से एड़ी में दर्द होता है। पहली चीज़ होती है हड्डी का बढ़ जाना, जिसे हम कैलकेनियल स्पर, यानी कि पैर के पीछे की जो हड्डी होती है, जो एड़ी की हड्डी होती है, वहाँ पर एक ग्रोथ हो जाती है, वहाँ पर हड्डी थोड़ी सी बाहर हो जाती है या बढ़ जाती है। और अब दूसरा जो कारण होता है इसमें है प्लांटर फेसिया, यानी कि जो हमारा पैर है उसमें जो एक आर्क होता है, इस आर्क को जोड़ने वाली जो मसल्स होती है, जो टेंडॉन्स होते हैं, जिसको हम कहते हैं प्लांटर फेसिया, उसमें अगर किसी भी कारण से सूजन आ जाए तो इसकी वजह से भी एड़ी में दर्द शुरू हो जाता है। इसको समझना बहुत ही ज़रूरी है। आपने धनुष बाण देखा होगा, उसमें आर्च रहता है, आपने देखा होगा। तो ये जो आर्च है उसके नीचे से एक जैसे रस्सी बांधते हैं तो जो उस आर्च को बना के रखती है, तो उसी तरीके से जो हमारा पैर है, जो हमारी एड़ी है, तो पूरा एड़ी से लेके उंगलियों तक जो है उसमें टेंडॉन होता है, एक खिंचाव के जैसे एक जो है आपका रस्सी की तरह एक बंधा हुआ होता है, जो हमारे पैर का जो आर्च है उसको मेंटेन करके रखता है। अब किसी भी कारण बस अगर उसमें इंजरी हो जाए, कुछ तकलीफ़ हो जाए, सोलिंग आ जाए, इन्फ्लामेशन आ जाए, तो आपके पैर में प्लांटर फेसिया यानी कि दर्द शुरू हो सकता है या फिर एड़ी में दर्द होता है। अब ये दोनों चीज़ों के कारण क्या है इसको हम समझते हैं। सबसे पहला कारण है, किसी भी कारणवश आपके पैर में इंजरी हो गई हो, कुछ लग गया हो, तो आपके पैर में, एड़ी में और प्लेंटर फेसिया में सूजन आकर दर्द होने लगेगा। दूसरा जो मेन कारण है फुटवेयर से रिलेटेड है, लेडीज़ में जो पाया जाता है, महिलाओं में पाया जाता है, हाई हील सैंडल्स अगर वो यूज़ करती हैं तो पैर का जो नॉर्मल बैलेंस है वो बिगड़ जाता है और जिसकी वजह से आपकी फेसिया में तकलीफ़ हो सकती है, सूजन आ सकती है या फिर किसी कारण बस हड्डी में भी सूजन आ सकती है। तो ये कारण होता है महिलाओं में एड़ी के दर्द का। तो महिलाओं में इस प्रकार से प्रॉब्लम ज़्यादा होती है। इसी प्रकार से जो पुरुष होते हैं उनमें जो शूज़ जो है अगर अच्छे फिटिंग के नहीं पहनते हैं या फिर कंफर्टेबल यूज़ नहीं करते हैं, बहुत ज़्यादा टाइट पहन लेते हैं, तो जो या तो फिर शूज़ में जो सोल है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड है, तो उससे भी क्या होगा कि आपके पैर का जो बैलेंस है बिगड़ जाएगा, यहाँ पर प्रेशर ज़्यादा आएगा और जिसकी वजह से ये भी दर्द हो सकता है। अब अगला कारण जो देखा जाता है तीसरा, आजकल हम देखते हैं कि टाइल्स जहाँ लगी हुई हैं उसकी वजह से आपके पैर जो हैं उसका जो बैलेंस है वो डिस्टर्ब हो जाता है। पैर जो है एकदम चिपका हुआ होना चाहिए, तो हार्ड सरफेस की वजह से भी तो या तो फिर काफ़ी बहुत देर तक खड़े होने पर भी इस प्रकार से दर्द हो सकता है। जैसे कि लेडीज़ जो है किचन में जो है बहुत देर तक खड़ी रहती हैं, खाना बनाती हैं, ये भी कारण हो सकता है एड़ी के दर्द का। अब चौथा और जो मेन कारण ये देखा गया है वो होता है कैल्शियम की कमी या विटामिन डी की डेफिशिएंसी। तो कैल्शियम की कमी अगर आपके शरीर में है, विटामिन डी की कमी है, तो डेफिनेटली हड्डियाँ जो हैं वो आपकी कमज़ोर हो जाएंगी और इससे भी ये दर्द हो सकता है। इसके अलावा दोस्तों कुछ बीमारियां भी होती हैं, जैसे कि रूमेटॉइड आर्थराइटिस है, इस तरीके की जो बीमारियां होती हैं इसमें भी हड्डियों से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स होने लगती हैं, जिसमें भी एड़ी का दर्द हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा कई बार यूरिक एसिड बढ़ जाए तो उससे भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो भाई ये रहे कुछ कारणों के बारे में। अब हम महत्वपूर्ण जो बात होती है वो होती है ट्रीटमेंट के बारे में कि अब इसको ठीक कैसे किया जाए। तो आइए समझते हैं एड़ी के दर्द को पूरी तरीके से कैसे ठीक कर सकते हैं। सबसे पहला और इम्पोर्टेंट जो काम इसमें आपको करना है, अगर आप मेडिसिन लेना चाहते हैं तो इसमें जो है आप विटामिन डी थ्री और कैल्शियम की जो है टैबलेट शामिल कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत सारी होम्योपैथिक वाली मेडिसिन भी आती है, वो भी आप जो है इसमें ले सकते हैं। अब हम इधर मेनली समझते हैं उन घरेलू नुस्खों के बारे में जो अगर आप सीखेंगे तो घर पर ही आप इसका काफ़ी हद तक इलाज कर सकते हैं। लेकिन इससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपको डॉक्टर को ज़रूर दिखाना चाहिए अगर ज़्यादा प्रॉब्लम है तो। उसका क्या डायग्नोज करना पड़ेगा, ब्लड टेस्ट होगा, एक्सरे वगैरह हो सकता है। तो सबसे पहले तो क्या कारण पता होना चाहिए हमको जिसकी वजह से ये दर्द हो रहा है, प्रॉब्लम हो रही है, जिसमें कि ये परमानेंटली ठीक हो जाए और आपको बार बार ये तकलीफ़ ना हो। तो समझते हैं घरेलू नुस्खा नंबर वन। आपको करना ये है कि एक स्टील की बॉटल आप ले सकते हैं, पानी की बॉटल ले सकते हैं।
या फिर टेनिस का बॉल आप ले सकते हैं, उस पर आपको इस तरीके से पैर रखना है और इस तरीके से पैर को रोल करना है। चार से पाँच मिनट तक जो है ये आप डेली कीजिए। इससे क्या होगा, आपकी जो प्लेंटर फिशियर जो आपकी है वो रिलैक्स होगी और उसकी वजह से जो स्वेलिंग आई है, जो सूजन वहाँ पर आई है, वो भी ठीक हो जाएगी और आप इस तकलीफ़ से भी पूरी तरीके से ठीक हो सकते हैं। ये रोज़ आपको सुबह शाम करना है, तो इसको आपको डेली करना है या फिर आप जो है डेली इसको दो बार कर सकते हो, चार से पाँच मिनट। अब दूसरी जो चीज़ है वो है घर पर आपको एक टॉवल या फिर कपड़ा नीचे फर्श पर डालना है और अंगूठा और उंगली से इस तरीके से आपको खींचना है। ये आपको दो से तीन मिनट तक करना है। इससे भी क्या होगा, जो आपकी जो मसल्स होती है ना प्लेंटर फीसिया, वो रिलैक्स हो जाती है और ये जो है आपको तकलीफ़ कम करने में काफ़ी मदद करती है। अब तीसरी और इम्पॉर्टेंट जो चीज़ है वो आपको करनी है, जैसे कि मैंने शुरुआत में बताया था, अगर आप हाई हील सैंडल वगैरह पहनते हैं उसे बिल्कुल बंद करिए। अगर आपका शूज़ हार्ड है, उसका सोल हार्ड है, तो आपको सिलिकॉन जो पैड्स जो मिलते हैं वो आपके शूज़ में डालने के लिए उसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और जो है एक चप्पल मिलती है, थोरेक्स शूज़ मिलते हैं, थोरेक्स चप्पल मिलती हैं और बहुत ही स्मूथ जो है शूज़ होते हैं, स्मूथ चप्पल होती हैं, जिसकी वजह से अगर आपकी हड्डी आगे बढ़ गई है तो उसको भी रेस्ट मिलेगा, वो जल्दी से उसकी स्वेलिंग कम हो जाएगी। और आप इसको जो है जो चप्पल वगैरह होती है वो घर मर घर पर भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि घर पर हम नॉर्मली जो है काम करते हैं, पैदल ज़्यादा चलते हैं और हार्ड हमारी जो सरफेस होती है, टाइल्स वगैरह होती है, तो घर पर भी आप सॉफ्ट चप्पल वगैरह यूज़ कर सकते हैं। और ये बहुत ही सिंपल टेक्निक है, बहुत ही सिंपल जो है दवा है और बहुत ही सिंपल तरीका है जो आप इन सबको घर पर इस्तेमाल करके पूरी तरीके से ठीक हो सकते हैं। तो देखिए, और एक नुस्खा जो है आप घर पर ही कर सकते हैं और वो है कॉन्ट्रास्ट बाथ। इसमें आपको क्या करना है, इसमें एक टब में या फिर एक बकेट में गर्म पानी लेना है और दूसरे उसमें जो है रूम टेम्परेचर का जो वाटर है, टैप वाटर जो है वो लेना है। न, आ, मतलब नॉर्मल पानी लेना है, ना ठंडा होगा ना गर्म होगा वो। तो अब आप क्या करेंगे कि तीन से चार मिनट तक इस गर्म जो पानी है, हल्का जो गर्म पानी है उसके अंदर तीन से चार मिनट तक पैर रखेंगे। उसके बाद आप पैरों को निकालेंगे और जो नॉर्मल पानी है उसमें पैर रखेंगे। तो इस चीज़ को आपको चार से पाँच बार रिपीट करना है, सुबह शाम आप ही कीजिए। इससे क्या होगा कि आपकी जो स्वेलिंग है तुरंत कम हो जाएगी और आपको बहुत ही जल्दी आराम मिलेगा। तो ये थे वो घरेलू नुस्खे जो आप घर पर ही करके इस दर्द से पूरी तरीके से ठीक हो सकते हैं। तो देख, तो दोस्तों इधर वीडियो ख़त्म होता है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा और पसंद आए वीडियो तो वीडियो को लाइक करिए और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। इस टाइप से बहुत सारे वीडियो मैं डेली बनाते रहता हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जब तक आप अपना ध्यान रखिए, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।